सबसे ज्यादा मुझे मैसेजेस एंड कमेंट्स इस चीज के बारे में आए कि भैया पैसेज ही समझ नहीं आता है, या पैसेज हमको समझ में आ जाता है लेकिन याद नहीं रहता, बार बार जाके देखना पड़ता है, इस वजह से टाइम कम हो जाता है। अब इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं? Hello everyone, welcome to Origin. I am Abhyuday, currently at nlsiu Bangalore. So without wasting further of your time हम सीधा आज इस वीडियो के टॉपिक में आते हैं, जो कि है सीआर की प्रिपरेशन हम कैसे करें, जिसे हम Critical Reasoning बोलते हैं, जो कि CLAT का एक section है, पांच में से एक section सीआर है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से मैंने प्रिपेयर किया था जब मैं एग्जाम दे रहा था CLAT का सीआर के लिए, एंड आपके लिए कौन सी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए और किस टाइप की स्ट्रेटेजीज होती है जिसमें से आपको जो पसंद आ रहा है वो आप जाके यूज कर सकते हैं। बट ये सब चीज से पहले कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपको जानने जरूरी है, जिसके थ्रू आपके CLAT preparation में फायदा होने वाला है, वो इंफॉर्मेशन ये है कि अगर आपको मुझसे इंडिविजुअल या पर्सनल मेंटरशिप चाहिए तो मैंने एक CIMP launch किया है, जिसके लिए अगर आपको उसमें एनरोल होना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम का हैंडल है abhyuday_0108 एंड टेलीग्राम का हैंडल है abhyuday_01। दोनों का आईडी डिस्क्रिप्शन में। एंड मेरे Telegram Channel को आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको जितना भी मटेरियल्स मैं शेयर करता हूं या जो भी मेरा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं CLAT के रिलेटेड आपको जो आपके लिए जो यूजफुल है वो शेयर करूंगा, वहां पे आपको मिल जाएगी। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। सो I hope ये सारी चीज़ें आपको क्लियर है। एंड uh, अगर आप इंडिविजुअल सिर्फ one time one to one session में साथ करना चाहिए, उसके लिए भी आप मेरे से हैंडल में टेक्स्ट कर सकते हैं। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। What is that? CR critical reasoning की प्रिपरेशन के लिए सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी या किस टाइप की स्ट्रेटेजीज हम यूज कर सकते हैं। तो देखिए, अगर CLAT में सबसे ज्यादा दिमाग लगा के किसी section में पढ़ना होता है वो है सीआर। क्लियर? ये तो आपको पता होगा। एंड हाँ, इस वीडियो में मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपने वो वाली वीडियो मेरी देख ली है जिसमें मैंने हर एक section को एक्सप्लेन किया है कि किस section में क्या-क्या होता है CLAT में। तो अब यहां पे बात यह आती है कि सीआर का मेन जो बेसिक चीज है वो हमको किस तरीके से शुरू करना होता है, या सीआर का एक ओवरव्यू हम लेते हैं कि क्या होता है। Critical Reasoning में हमको क्या करना होता है, देखिए लॉजिकल रीजनिंग के दो पार्ट्स होते हैं। पहले मैं आपको बेसिक सिखाता हूं। लॉजिकल रीजनिंग के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है Critical Reasoning और एक होता है एनालिटिकल रीजनिंग। एनालिटिकल रीजनिंग में आता है अपना जो सीक्वेंस एंड सीरीज हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, एंड जो हमारे नॉर्मल पैटर्न वाले या फिर लाइक ब्लड रिलेशंस इस टाइप के जो रीजनिंग होती है वो हमारी आती है एनालिटिकल रीजनिंग में। The second thing is critical reasoning, जो कि जी मैट कैट इस टाइप के एग्जाम्स में भी आता था, बट वहां पे एक पैसेज बेस्ड, पैराग्राफ बेस्ड होता था। CLAT ने इसको ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म करके पैसेज बेस्ड सीआर कर दिया है, जो कि शायद सिर्फ CLAT में ही पूछा जाता है, किसी और एग्जाम में ऐसा नहीं पूछा जाता। सो नो डाउट इस वजह से इसके मटेरियल कम है।
बट critical reasoning में पैसेज बेस्ड क्वेश्चन का जो बेस होता है वो शुरू होता है पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन से। सो critical reasoning में मेनली हमको पढ़ना होता है, क्या-क्या पढ़ना होता है आप नोट करते चलिए। सबसे पहले हमको तीन चीजें क्लियर करनी होगी एक पैसेज से रिलेटेड, अगर critical reasoning हमको स्टार्ट करना है तो। कौन-कौन से तीन चीज हमको क्लियर करने हैं? आर्ग्यूमेंट क्या होता है, कंक्लूजन क्या होता है, प्रेमिस क्या होता है। क्लियर? ये तीन चीज हमको जानना जरूरी है। Argument, conclusion, premise and assumption, ये चार चीज से हमको सबसे पहले शुरू, शुरू करना है। हमको सबसे पहले देखना है कि आर्ग्यूमेंट क्या होता है, हमको उसकी डेफिनेशन देखनी है कि आर्ग्यूमेंट होता क्या है। Then हमको कुछ पैराग्राफ में एग्जाम्पल्स देखने हैं कि किस तरीके से आर्ग्यूमेंट हमको पता च-, पता चलता है। Then हमको जानना है कि कंक्लूजन क्या होता है। पहले अब कंक्लू-, कंक्लूजन का डेफिनेशन हमको देखना होगा, फिर हम देखेंगे कि पैराग्राफ में किस तरीके से कंक्लूजन ढूंढा जाता है। थर्ड, हमको प्रेमिस के बारे में जानना है कि प्रेमाइस आखिर होता क्या है, एंड फिर हम उसको सेम पैराग्राफ में देखेंगे कि कैसे अप्लाई करते हैं। थर्ड थिंग जो हमको जानना है वो है एजम्पशन क्या होता है, एंड वहां पे हमको वो चीज अप्लाई करनी है। अब देखिए, अभी मैं आपको ये सारे कंसेप्ट्स पढ़ा नहीं रहा हूं, अभी मैं आपको एक ओवरव्यू प्लान बता रहा हूं कि सीआर का प्रिपरेशन करना कैसे चाहिए। ये सारे जो कंसेप्ट्स हैं इनके लिए वीडियोस बनाने होंगे मुझे, एंड वो धीरे-धीरे करके आपको मिलते जाएंगे। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं एक ओवरव्यू के साथ। सो, जब ये चार आपने क्लियर कर लिए जो बेसिक चीजें हैं, assumption, argument, conclusion and premise, then आपको जाना है इन्फ्रेंस। अब आपको ये देखना है कि एक पैसेज में से हमको इन्फ्रेंस कैसे निकालना है। इन्फ्रेंस दो टाइप के होते हैं, क्लियर। अब उसमें हमको क्या करना है, इन्फ्रेंस का सबसे पहले डेफिनेशन हम पढ़ेंगे, जाके आपको डेफिनेशन सर्च करना है कि इन्फ्रेंस होता क्या है, आपको समझना है कि आखिर इन्फ्रेंस में क्या-क्या चीजें होती है। Then हमको क्या करना है, अ, एक पैसेज में जाके ये चेक करना है कि इन्फ्रेंस में ये क्या होता है। Then ये जब पांच चीजें हमारी कंप्लीट हो जाएगी, then हम जाएंगे क्वेश्चन के टाइप्स में। अब इसका मतलब ये नहीं अभी तक आपने जो किया या जो भी आपने अभी तक पढ़ा वो क्वेश्चन में नहीं आएगा। आपसे CLAT डायरेक्टली पूछ सकता है what is the assumption of the author behind behind this passage, इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है। आपको ऑथर पूछ सकता है what is the inference, what और what do you infer from this passage, और what is the inference that the author is trying, trying to get from this passage. Clear? अब नेक्स्ट चीज हमारा होता है same with conclusion and same with premise. ये सब चीजें हमसे डायरेक्टली पूछी जा सकती है CLAT के exam में। Then जब हम आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन के टाइप्स होते हैं कुछ कुछ। सबसे फेमस और सबसे कॉमन जो टाइप है वो है स्ट्रेंथनिंग एंड वीकनिंग। इसमें क्या होता है, आपको पैसेज दिया जाएगा CLAT में, पैसेज आपको वो पढ़ना है। Then उनमें से एक क्वेश्चन ये होगा कि ऑथर का जो आर्ग्यूमेंट है उसको आपको स्ट्रेंथन करना है या ऑथर का जो आर्ग्यूमेंट है उसको आपको वीकन करना है। देखिए जैसे जैसे मैं आपको सारा कंसेप्ट यहाँ पे सारी स्ट्रेटेजीज आपको सीआर की बताते जाऊंगा, एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर होती जाएगी कि आर्ग्यूमेंट जो होता है सीआर में, that is the most important thing. अगर आप इस चीज को कमांड कर लिए कि आर्ग्यूमेंट हमको पैसेज का पहचानना आ गया, then 75 to 80% काम आपका डन हो चुका है। क्लियर? आर्ग्यूमेंट पहचानना is the like toughest और the easiest thing for any student. अगर आपने उसको लाइक मास्टर कर लिया तो आपके लिए फिर सीआर का पैसेज इजी है। अगर आपसे आर्ग्यूमेंट आपने उसको इग्नोर कर दिया, आपने ध्यान नहीं दिया, तो फिर सीआर के पैसेज आपको टफ लगने लगेंगे। कई लोगों के मुझे पिछले लाइक दो तीन हफ्तों में बहुत ज्यादा मैसेज है कि भैया हम सीआर का प्रैक्टिस बहुत सारे सेक्शनल्स दे रहे हैं, हम न्यूज़पेपर भी पढ़ रहे हैं, हमारी रीडिंग स्पीड भी अच्छी है या फिर कम है, जैसी भी है, बट हाँ ये देखा कि सीआर में हमारी स्कोर नहीं बढ़ रही, हमको पैसेज कई बार समझ नहीं आता। तो यार the thing is आप आर्ग्यूमेंट को नहीं पहचान पा रहे हो। किसी भी पैसेज में अगर कोई पैसेज आपके सामने आया है जो कि मान लिया जाए 400 वर्ड का है, उस 400 वर्ड में से 20 टू 30 वर्ड का एक लाइन होगा, एक सेंटेंस होगा जो कि उस पूरे पैसेज का प्योर आर्ग्यूमेंट है। बस आप उस आर्ग्यूमेंट को पहचान लीजिएगा एंड जैसे ही आप वो आर्ग्यूमेंट पहचान लेते हैं आपके सामने आधी पिक्चर क्लियर हो चुकी है इस उस पैसेज की। नाउ अब जब बात आती है स्ट्रेंथन वीकन टाइप के क्वेश्चंस की, तो स्ट्रेंथनिंग क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, स्ट्रेंथनिंग क्वेश्चन में हमको ऑथर का जो आर्ग्यूमेंट है उससे रिलेटेड कुछ ऐसे फैक्ट्स या एक्सटर्नल एविडेंस प्रोवाइड करने हैं जिसके थ्रू ऑथर के आर्ग्यूमेंट को हम सपोर्ट कर सकें। क्लियर? अब फॉर एग्जाम्पल मैं कुछ आर्ग्यूमेंट रख रहा हूं और मैं आपको बोल रहा हूं कि मैं जो आर्ग्यूमेंट यहां पे रख रहा हूं उसको आप स्ट्रेंथन करो, तो आप किस तरीके से उसको स्ट्रेंथन करोगे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोल रहा हूं कि लाइक मैं जो गाइडेंस आपको दे रहा हूं that guidance is like very good guidance और it's like very helpful guidance for CLAT aspirant. अब इसको अगर मैं बोलूं कि मेरा ये आर्ग्यूमेंट है, इसको तुम स्ट्रेंथन करो, आप इसके लिए स्ट्रेंथन करने के लिए आप क्या बोल सकते हो? आप बोल सकते हो कि हाँ इन्होंने CLAT क्रैक किया है या ऑलरेडी क्रैक के प्रिपरेशन कर चुके हैं, CLAT के प्रिपरेशन कर चुके हैं एंड इनको CLAT के बारे में आइडिया है, इस वजह से ये जो गाइडेंस देंगे वो हमारे लिए हेल्पफुल होगा। ये आर्ग्यूमेंट स्ट्रेंथन हो गया। बट वहीं पे अगर मैं कहूं कि इस आर्ग्यूमेंट को आप वीकन करो, तो आप इसको वीकन किस तरीके से करोगे कि इस बंदे ने ना तो CLAT दिया है, ना ही इस बंदे ने आ, कभी CLAT के प्रिपरेशन की है, ना हो इस, ना ही इसको CLAT के सिलेबस का कोई आइडिया है, तो इसकी जो गाइडेंस होगी वो शायद हेल्पफुल नहीं होगी। मींस स्ट्रेंथनिंग वीकनिंग सिंपल सी दो चीजें हैं। अगर आपको स्ट्रेंथन करना है तो कुछ ऐसे एविडेंस प्रोवाइड कराओ जिससे आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करें, वीकन करना है तो कुछ ऐसे एविडेंस प्रोवाइड कराओ जो कि आर्ग्यूमेंट को वीकन करे। अब ये एविडेंस लाने कहां से है? स्ट्रेंथन का क्वेश्चन है, चार ऑप्शंस हो गए जिसमें से तीन या तो न्यूट्रल होंगे या फिर वीकनिंग होंगे, एक स्ट्रेंथन कर रहा होगा, तो वो स्ट्रेंथन वाला हमारा ऑप्शन सही होगा, उसमें एक्सटर्नल एविडेंस दिया होगा। जैसे ही हम यहाँ पे, अभी तो मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूं, एक कॉन्सेप्ट, हम पूरा स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि सीआर कैसे करना चाहिए। जब मैं ये कॉन्सेप्ट्स आपको पढ़ाते रहूंगा तब आपको मैं प्रैक्टिस के साथ बताऊंगा। Clear? Now the second thing is same with weakening, कि ऐसा कुछ प्रोवाइड करना है कि चार ऑप्शंस होंगे, चार में से तीन ऑप्शन या तो न्यूट्रल होंगे या फिर स्ट्रेंथन करने वाले होंगे, सिर्फ एक ऑप्शन होगा जो वीकन कर रहा होगा, वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से फिर हमको स्ट्रेंथनिंग वीकनिंग क्वेश्चंस को भी इंडिविजुअली प्रैक्टिस करना है।
अब हमको यहाँ पे सबसे बड़ा डाउट ये आता है कई बार कि भैया CLAT में जो हमसे पूछा जाता है वो होता है पैसेज बेस्ड क्वेश्चन। एक पैसेज होता है उससे पांच छह क्वेश्चंस होते हैं, बट मैं जो आपको कंटेंट आपको मैं सजेस्ट कर रहा हूं कि आपको प्रैक्टिस कहां से करनी है, वो जनरली मैं क्या कर रहा हूं, कैट या जी मैट का मोस्टली मैं आपको सजेस्ट करूंगा मैनहट्टन गाइड फॉर जी मैट एक बुक आती है। अगर आप स्क्रीन फ्रेंडली हो तो फिर आप उसके ऑनलाइन पीडीएफ डाउनलोड कर लो, हर Telegram Channel में फ्री ऑफ कॉस्ट वो अवेलेबल है, ज्यादा आपको कुछ झंझट करना नहीं है। बट अगर आपको स्क्रीन में उतना प्रॉब्लम है या स्क्रीन टाइम आपको ज्यादा नहीं रखनी है तो उसका कोई ज्यादा कॉस्ट नहीं, आप एक बुक परचेस कर सकते हो। क्लियर? सो वो बुक आपके पास होनी चाहिए। बट उस बुक में प्रॉब्लम यह है कि वो पैराग्राफ बेस्ड उसमें Critical Reasoning दिया है। अब paragraph based in the sense, passage हमारा क्या होता है, एक पैसेज उससे पांच क्वेश्चन है। बट जी मैट के जो क्वेश्चन है वो कैसे होते हैं, एक पैराग्राफ है उसका एक क्वेश्चन है, then अगला क्वेश्चन, अगला पैराग्राफ है। बट अब मैं वो चीज आपको सजेस्ट क्यों कर रहा हूं, वो मैं आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि जब मैं आपको बोल रहा हूं कि आप एजम्पशन पढ़ो, आप कंक्लूजन पढ़ो, आप प्रेमिस पढ़ो, आप इन्फ्रेंस पढ़ो, आप आ, क्या बोलते हैं आर्ग्यूमेंट पढ़ो, तब मैं क्या कहना चाहता हूं कि आप इंडिविजुअली इन कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करो। एंड इसके लिए आपको क्या करना है, पहले इसके कॉन्सेप्ट्स को आपको देखना है, आपको इसकी थ्योरी को रीड करनी है, अच्छे से समझना है, then आपको इंडिविजुअल क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं इसके, तब जाके आप पैसेज में इसको अप्लाई कर पाओगे। क्लियर? तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं करने हैं। And Manhattan guide for GMAT PDF मैं आपको अपने Telegram Channel पे दे दूंगा, तो उसको आप जाके ज्वाइन कर लो। क्लियर? एंड अगर आपको बुक परचेस करनी तो वो इजीली कहीं पे भी अवेलेबल है। नाउ ये तो हो गया हमारे कि किस तरीके से हमको जो पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन है उनको यूज करना है। सीआर अच्छा नहीं होने का, सीआर में स्कोर नहीं आने का या सीआर समझ नहीं आने का सबसे सिंपल सा रीजन है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। अगर पूरे CLAT के पांच सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा कॉन्सेप्ट कहीं पे यूज होता है तो मैथ्स के बाद वो है सीआर, इसलिए आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर करनी है। क्लियर? कुछ टीचर यहाँ ये भी बोलते हैं कि पैसेज पढ़ाओ आंसर तो समझ आ जाएगा, नहीं, सीआर कॉन्सेप्ट बेस्ड सब्जेक्ट है एंड कॉन्सेप्ट वहां पे क्लियर होने चाहिए। अब जब हमारा स्ट्रेंथन वीकन का यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, then हमको दिखते हैं मेन आइडिया टाइप के क्वेश्चंस। अब मेन आइडिया टाइप के क्वेश्चंस क्या होते हैं कि ऑथर ने इस पैसेज में जो जो भी चीजें बोली है तो ऑथर इस पैसेज के थ्रू उसका मेन आइडिया क्या है, या कई टाइप से इसको हम जो क्वेश्चन आता है उसमें हमको ये दिखेगा कि what does author want to convey through this passage. Main idea नहीं बोलेगा तो वो कन्वे क्या करना चाहता है पूछेगा, दोनों का मतलब सेम है। अब इस दोनों का मतलब हमको क्या करना है, इस पूरे पैसेज का एक लाइन का एक समरी होता है, वही होता है उसका मेन आइडिया। मींस ऑथर इस पूरे पैसेज से हमको कौन सा मेन चीज समझाना चाहता है। अब कहीं ना कहीं ये चीज भी किससे रिलेटेड है, आर्ग्यूमेंट से। जो आर्ग्यूमेंट हमने पैसेज पढ़ते टाइम शुरू में निकाल के रखा है, अगर वो आर्ग्यूमेंट हमको पता है तो मेन आइडिया हमारा क्या होगा, जो आर्ग्यूमेंट के नियरेस्ट जो ऑप्शन है वो हमारा मेन आइडिया हो जाएगा। क्लियर? इसको हम कन्वे क्या करना चाहता है ये भी पूछ बोलते हैं। तो इस टाइप से हमारे जो सीआर में मेन जो क्वेश्चंस होते हैं वो इस टाइप से बनते हैं। अब मैं आपको पांच छह ऐसे क्वेश्चंस बताता हूं सीआर के जो कि हमको क-, एग्जाम में देखने मिलते हैं, आप नोट करते चलिए। The first thing is what is the assumption type के क्वेश्चन। जी हाँ, पैसेज देगा, उसमें पूछा जाएगा कि ऑथर का एजम्पशन क्या है। सेकंड पूछेगा what is the inference, clear, यहाँ पे इन्फ्रेंस पूछा जाएगा तो आपको इन्फ्रेंस टाइप के क्वेश्चंस दिखेंगे। थर्ड इज स्ट्रेंथनिंग और वीकनिंग, दोनों को मैं एक साथ ऐड कर रहा हूं, या तो स्ट्रेंथन का क्वेश्चन होगा या वीकनिंग का क्वेश्चन होगा। Fourth one is main idea of the passage, जिसमें आपको, अ, पैसेज का मेन आइडिया जानना है। एंड फिफ्थ और सिक्स्थ जो मैं आपको बताने वाला हूं उसके लिए आपको थोड़ा रट्टाफिकेशन करना होगा, थोड़ा आपको कुछ कुछ चीजें याद करनी होगी। एंड वो फिफ्थ और सिक्स्थ चीजें कौन कौन सी है? The first, अ, जो पहली चीज है फिफ्थ नंबर की, वो है फिगर ऑफ स्पीच। जब कोई भी पैसेज आपको दिया जाएगा सीआर में तो कई बार ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलता है जिसमें वो वहां पे पूछा जाता है कि इस पैसेज में फिगर ऑफ स्पीच कौन सा यूज हुआ है, तो आपको वो चीज यहाँ पे अपने माइंड में रखनी है। एंड जो सिक्स नंबर का चीज है वो है theme of the passage. Author यहाँ पे आपको, अ, जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा उसमें ये पूछा गया कि पैसेज का थीम क्या है। तो थीम, सर्टेन थीम्स होते हैं, 25 टू 30 थीम्स होते हैं किसी पैसेज के, वो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा Telegram Channel पे, आप उसको ज्वाइन कर लेना। एंड, uh, फिगर ऑफ स्पीच भी आपको कुछ याद करने हैं, वो भी 25 टू 30 होते हैं, उससे ज्यादा याद नहीं करने हैं, एंड वो आपको वहां पे कर लेना है। अब यहाँ पे कुछ ऐसे ट्रिक्स मैं आपको बताता हूँ फिगर ऑफ स्पीच से रिलेटेड जो कि कई बार यूज होते हैं। सबसे पहले ट्रिक तो मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि ये हर बार काम करेगा, बट हाँ अगर आपको लग रहा है कि मेरे अटेम्प्ट कम है, मुझे एक दो मार्क्स रिस्क लेके एग्रेसिवली अटेम्प्ट करके करने चाहिए, तो पहला चीज़ है अगर किसी, अ, पैसेज में या ऑप्शन में मेटाफर है तो आप चाहो तो मेटाफर को मार्क कर सकते हो अगर आपको कुछ आइडिया नहीं लग रहा है तो। एंड इस टाइप के कुछ और ट्रिक्स है जो मैं विद टाइम आपको बताते जाऊंगा। तो यहाँ पे हमारा ओवरव्यू हो गया कि क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं एंड किस टाइप से हमको अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करते जाना है उस बुक के थ्रू। एंड जो बुक मैं आपको, अ, सजेस्ट कर रहा हूँ उसमें क्या है, ये कॉन्सेप्ट वाइज चैप्टर वाइज इसको बनाया गया है, सो उसको तो आप जाके पढ़ ही लीजिए एंड इस तरीके से हमको अपने उसको क्लियर करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि किसी भी स्टूडेंट के माइंड में डाउट आता है या सबसे ज्यादा मुझे मैसेजेस एंड कमेंट्स इस चीज के बारे में आए हैं कि भैया पैसेज ही समझ नहीं आता है या पैसेज हमको समझ में आ जाता है लेकिन याद नहीं रहता, बार-बार जाके देखना पड़ता है, इस वजह से टाइम कम हो जाता है। अब इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, तो मैंने आपको दो मेथड बताए थे। रीडिंग स्पीड वाली अगर वीडियो ने आपको, आपने मेरी देखी होगी तो उसमें मैंने आपको दो मेथड बताए थे। कौन से दो मेथड थे? एक था स्किमिंग टेक्निक, एक था flow chart method. Skimming method is purely for high speed reading, तो अभी हम यहाँ पे रीडिंग स्पीड की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे बात करें कि पैसेज हमको किस तरीके से समझ आए एंड पैसेज में हमको बार-बार जाने के लिए टाइम वेस्ट ना करना पड़े, या अगर हम गए भी हैं तो ढूंढने में हमको टाइम वेस्ट ना करना पड़े। तो आपने देखा होगा, अब मैं आप अपने सीधा पॉइंट पे आता हूं कि किस तरीके से हमको एक्यूरेसी और पैसेज को समझे कैसे।
आपने देखा होगा कि कभी भी सीआर का जब पैसेज आता है तो वो पैराग्राफ में डिवाइडेड होता है। फॉर एग्जांपल एक पैसेज हमारे पास आया एक पेज का, उसमें तीन से चार पैराग्राफ्स होंगे। तो हमको एक्टिव रीडिंग करनी। देखिए रीडिंग दो टाइप की होती है, एक होती है पैसिव रीडिंग, एक होती है एक्टिव रीडिंग। पैसिव रीडिंग वो रीडिंग है जो कि हम सिर्फ पढ़ते जा रहे हैं, हमको कोई आइडिया नहीं है क्या चल रहा है, हम फ्लो के साथ नहीं पढ़ रहे हैं। बट एक्टिव रीडिंग वो होती है कि ऑथर जिस तरीके से उस पैसेज के फ्लो को मोड़ रहा है, हम उस तरीके से मुड़ रहे हैं। एंड इसके लिए हमको क्या करना है कि जैसे ही हमारा एक पैसेज कवर, एक पैसेज का एक पैराग्राफ हमने रीड किया, हमको तुरंत उसमें पांच छह सेकंड का टाइम लगेगा, उसके एक लाइन की समरी ऊपर में लिख देनी कि इस पैसेज से सबसे हमको ज्यादा क्या समझ में आया, सिर्फ एक लाइन में। अभी आपको समझ नहीं आ रहा हो कि ये क्या चल रहा है। Then जब हम सेकंड पैसेज रीड करेंगे तब हमको, अभी मैं आपको एक वीडियो यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा आगे चल के, जिसमें मैं फ्लो चार्ट मेथड आपको एक पैसेज के साथ प्रैक्टिस करूंगा। अगर मैं अभी करा तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। फिर जब पहला पैराग्राफ आपने पढ़ा, एक लाइन की समरी लिख ली। दूसरा पैराग्राफ हमने पढ़ा, एक लाइन की समरी लिख ली। तीसरा पैराग्राफ हमने पढ़ा, एक लाइन की समरी लिख ली। और चौथा पैराग्राफ हमने पढ़ा, एक लाइन की समरी लिख ली। अब इससे क्या हुआ, समरी तो हमने बना लिया। अब हमको पूरे पैसेज का समरी बनाने से अच्छा हमारे पास एक एक पैराग्राफ का समरी है। अब आपको यहाँ पे लग रहा होगा कि भैया ये फ्लो चार्ट मेथड इसका नाम क्यों है। इस मेथड का नाम फ्लो चार्ट मेथड इसलिए है क्योंकि जैसे ही हमने पहला पैराग्राफ पढ़ा तो हमको एक आइडिया लगा कि ऑथर जो भी टॉपिक यहाँ पे लाया है उसके बारे में पॉजिटिवली वो बात कर रहा है, या उसके बारे में वो न्यूट्रल है, या उसके बारे में वो नेगेटिव है। जैसे ही हम सेकंड पैसेज में आए, हमको पता चला कि फर्स्ट पैसेज से ऑथर ने जैसे ही हम सेकंड पैराग्राफ में आए तो हमको यहाँ पे उस एक लाइन के समरी से आइडिया लगेगा कि ऑथर पहले पैराग्राफ में नेगेटिव था या पॉजिटिव था या न्यूट्रल था, और दूसरे पैराग्राफ में भी सेम है या उसने कुछ अपने एटीट्यूड में चेंज लाया। मींस फर्स्ट पैराग्राफ में उसने तारीफ की, सेकंड पैराग्राफ में वो न्यूट्रल हो गया थोड़ा, या थोड़ा वो नेगेटिव हो गया, या वाइस वर्सा। अब जब हम थर्ड पैराग्राफ में आएंगे, फोर्थ पैराग्राफ में आएंगे, हमको यही देखना है कि ऑथर का फ्लो कैसे चेंज हो रहा है। तो जब हम ये फ्लो को हम देखते जाएंगे, लास्ट में हमको ये आइडिया लग जाएगा कि ऑथर इस टॉपिक के बारे में पॉजिटिव है, ऑथर इस टॉपिक के बारे में नेगेटिव है, या ऑथर इस टॉपिक के बारे में न्यूट्रल है। जब ये तीन में से कोई एक हम कंफर्म हो जाएंगे कि ऑथर क्या कहना चाहता है इस टॉपिक के बारे में, तब हमारे जो मेन आइडिया के क्वेश्चन है, जो एजम्पशन के क्वेश्चन है, जो स्ट्रेंथनिंग वीकनिंग के क्वेश्चन है, जो थीम के क्वेश्चन है, जो कंक्लूजन के क्वेश्चन है, जो इन्फ्रेंस के क्वेश्चन है, सब में हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। फ्लो चार्ट मेथड जैसे ही आपको यूज करना आ गया, आपको पैसेज समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब यहां पे सेकंड चीज, ये चीज आपकी एक्यूरेसी को कैसे इंप्रूव करेगी। आपने हर एक लाइन का एक समरी बना लिया है। अब जैसे ही आपको एक क्वेश्चन दिखा कि ऑथर इस पैसेज के इस पैराग्राफ में क्या कहना चाहता है, या कुछ ऐसा क्वेश्चन आया कि ऑथर इस लाइन के थ्रू क्या डिड्यूस करना चाहता है, या क्या आपको बताना चाहता है, क्या कन्वे करना चाहता है, क्या इन्फर करना चाहता है। अब आपको क्या करना होगा, उस पैसेज में जाके देखना होगा। बट नहीं, अब आपको उस एक विंडो के बारे में पता है जो आपको एक लाइन में समराइज्ड है। आपको जाना है, देखना है क्या है, ऑप्शन मार्क करना है, आगे बढ़ना है। क्लियर? सो हम एक प-, चार पैसेज के, चार पैराग्राफ के पैसेज को हमने एक चार लाइन में डिवाइड कर दिया।
तो इससे क्या हुआ, पैसेज छोटा हो गया, हमको पैसेज समझने में आसानी हो गई एंड हमारी एक्यूरेसी यहाँ पे बढ़ गई। बार बार जाते टाइम हमको आइडिया है कि हम क्या मार्क कर रहे हैं। क्लियर? टाइम भी इससे हमारा बहुत बचता है। यहाँ पे प्रॉब्लम तब आती है जब जो फ्लो चार्ट वाला जो पैसेज है, कई बार आपने देखा होगा कि बिना पैराग्राफ का पैसेज आ चुका है। तो जब बिना पैराग्राफ का वो पैसेज आता है तो थोड़ा टफ हो जाता है, बट जैसे जैसे आप ये पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते जाएंगे, जो बिना पैराग्राफ वाला पैसेज आएगा उसमें आपको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड ऑनेस्टली बिना पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस जो होते हैं वो जनरली आर्ट से रिलेटेड होते हैं, या फिर या ये जो अपने इकोनॉमिक्स या आर्ट्स टाइप के जो पैसेजेस होते हैं उससे रिलेटेड होते हैं। इसमें फ्लो चार्ट मेथड उतना काम उतना काम करता भी नहीं है, बट जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे आपको ये चीज़ क्लियर होती जाएगी। अभी आपको लग रहा होगा कि इसका भी कोई सॉल्यूशन दो, बट टू बी ऑनेस्ट मेरे सामने भी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं था। मैं प्रैक्टिस करते गया एंड इस टाइप के क्वेश्चंस क्लियर होते गए। बट यार देखो, परफेक्ट प्रिपरेशन कोई नहीं कर सकता, कहीं ना कहीं हर किसी का ड्रॉबैक होता ही है। जैसे मैं बोल रहा हूं मैंने CLAT क्लियर किया है, बट हाँ मेरे भी ड्रॉबैक अभी भी है कि इकोनॉमिक्स के पैसेज में मेरी हालत खराब हो जाती है। इस तरीके से हर किसी का कुछ ना कुछ ड्रॉबैक होता है। आपको उस चीज को लाइक ज्यादा एकदम हवा उसका नहीं बना लेना है कि यार मेरे से ये बनता नहीं, मेरा क्या होगा। एक चीज अगर आपसे नहीं बन रही तो किसी और से वो चीज बन रही, बट कुछ और चीज उससे नहीं बन रही है। तो इसलिए आपको लाइक एक नॉर्मल पेस पे, एक कंसिस्टेंट पेस पे आपको प्रिपरेशन करना है, ज्यादा ही लोड आपको नहीं लेनी है। सबसे पहले सीआर के बेसिक्स को क्लियर करो, जो मैंने टर्म्स आपको पांच छह बताए उसको आप क्लियर करो, उसके इंडिविजुअल क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो एंड फ्लो चार्ट मेथड को प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। फ्लो चार्ट मेथड प्रैक्टिस कैसे करनी है, हम न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, पैराग्राफ, न्यूज़पेपर में एक ओपिनियन आया है, उसमें पैराग्राफ से डिफरेंट एक एक लाइन की समरी बनाने लगेंगे। क्लियर? मॉक हम दे रहे हैं या सेक्शनल टेस्ट, हाँ यहां पे मैं आता हूं अब कि सीआर में विद स्पीड विद एक्यूरेसी हम स्कोर कैसे बढ़ाएं, पैसेज समझे कैसे। सिंपल सा फंडा है, सेक्शनल टेस्ट दो। सीआर में मॉक से ज्यादा जरूरी है सेक्शनल टेस्ट देना। एंड सेक्शनल टेस्ट का मतलब ये नहीं कि आप डेली एक सेक्शनल टेस्ट लगा रहे हो बिना एनालिसिस के, हफ्ते के दो सेक्शनल टेस्ट लगाओ सीआर के, बट हाँ थॉरो एनालाइसिस उसको करो दो तीन बार। एंड एनालाइज का मतलब ये नहीं कि जो गलत हुआ है उसको बस चेक कर लिए, जो सही हुआ है कई बार हम तुक्के के थ्रू उसको सही कर लेते हैं, उसको भी हमको जाके चेक करना है। जो गलत हुआ है उसमें हमको ये देखना है कि जो मैंने गलत मार्क किया है वो मैं क्या सोच के मार्क किया, एंड जो सही आंसर है वो क्या सोचने पे सही होता। जब इस तरीके से आप अपने सेक्शनल टेस्ट को एनालाइज करते जाओगे ना, पैसेज को बार बार देखते जाओगे, तो आपको अपने आप सीआर का पिक्चर क्लियर होते जाएगा। तो बस एट the end जो कंक्लूजन मैं आपको देना चाहता हूं वो सिंपल सा कंक्लूजन है, कंसेप्ट को क्लियर करो, फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी। एक महीना ज्यादा से ज्यादा उसमें टाइम लगेगा, उसके इंडिविजुअल क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, वो सब मिला के एक महीना आपको लगेगा। Then फ्लो चार्ट मेथड को न्यूज़पेपर में, मॉक्स में साथ में साथ अप्लाई करते जाओ। एक महीना आपको प्रॉब्लम होगा, डेढ़ महीना आपको प्रॉब्लम होगा, स्कोर नहीं आएगा या समझ नहीं आएगा, बट हाँ डेढ़ महीने या दो महीने से ज्यादा नहीं लगने वाला। और अगर उसमें भी प्रॉब्लम है तो मैं हूं ना आपके पास, मेरे को टेलीग्राम में मैसेज करो, मेरे को आप इंस्टाग्राम में मैसेज करो, यूट्यूब में वीडियोस के थ्रू मैं आपको वो सारे कंसेप्ट समझाऊंगा। I am always there for every clay CLAT AILET aspirant over there. The only thing you have to do is subscribe to this channel. And, uh, अगर आपको मोटिवेशन के लिए nlsiu के व्लॉग्स चाहिए तो मेरा जो Abhyuday Pandey nlsiu channel है उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। सो, इस तरीके से हमको क्या करना है, कंसेप्ट हमारा क्लियर हो गया, फ्लो चार्ट मेथड हमने यूज किया, सेक्शनल टेस्ट अच्छे से देना है एंड मॉक्स में फिर ये सबको जाके हमको करना है। सबसे लास्ट में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवाइस मैं आपको दूंगा, सीआर में मिस्टेक होती है, सबसे ज्यादा मिस्टेक सीआर में होती है क्योंकि ये रीजनिंग वाला सब्जेक्ट है। क्वेश्चन बनाने वाले ने क्या सोच के क्वेश्चन बनाया है इसको हम नहीं जान सकते, हम सिर्फ उसके नियर पहुंच सकते हैं। परफेक्ट आंसर कोई न कोई सा नहीं होता, चार ऑप्शंस में से एक बेस्ट, बेस्ट ऑप्शन आपको लगाना है। तो यहां पे जो सबसे इंपॉर्टेंट सजेशन मैं आपको दूंगा वो होता है एलिमिनेशन मेथड। इस एलिमिनेशन मेथड के साथ मैं आज अपने इस वीडियो का एंड करने वाला हूं। अब एलिमिनेशन मेथड में क्या करना है, अगर एक पैसेज है उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, उसके चार ऑप्शंस है, तो कोई सा भी ऑप्शन उनमें से सही नहीं है। कई बार दो तीन ऑप्शन सही लगेंगे, बट the thing is उसमें से एक ऑप्शन बेस्ट है उन चार में से। क्लियर? सो हमको उस बेस्ट ऑप्शन को लेना है एंड बेस्ट ऑप्शन को पकड़ने के दो तरीके हैं, एक तो सीधा बेस्ट ऑप्शन ढूंढ लो या तीन गलत ऑप्शन को हटा दो। एंड इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए मैं, अ, एक वीडियो बनाऊंगा कि किस तरीके से हमको एनालिस-, अ, एलिमिनेशन मेथड यूज करना है। एंड अब आपको लग रहा हो कि आप तो हर एक चीज का वीडियो बनाने की बात कर रहे हो, अगर मैं अभी आपको एलिमिनेशन मेथड सिखाऊंगा बिना आपके कंसेप्ट या बेसिक थ्योरी को क्लियर किए तो फिर आपको यहाँ पे समझ नहीं आने वाला है। तो जिसका कंसेप्ट और थ्योरी क्लियर है वो जाके एलिमिनेशन मेथड वाले वीडियो को देखे, जिसका नहीं है वो पहले वो सारी चीजें कवर करे। एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं, तीन गलत को हटा देते हैं, एक सही, वो हमारा आंसर हो जाता है। इस तरीके से हमको कंसिस्टेंटली यहाँ पे सीआर में मार्क करने हैं। अब जो चीज मैं आपको लास्ट में एक और चीज सजेस्ट करूंगा कि एक डायरी बना के चलते रहो, जो भी सेक्शनल टेस्ट या जो भी मॉक आप दे रहे हो, ये मैं हर वीडियो पे सजेस्ट करता हूँ ये चीज, उसको आप उसमें गलती को लिखते जाओ। फॉर एग्जाम्पल आज संडे है, आज मैंने एक मॉक दिया, उसमें मैंने ये छह गलती की, अब ये छह गलती को मैं लिख के रखा हूं, या मैंने सेक्शनल दिया, मैंने ये दो गलतियां की, उसको मैं लिख के रखा हूं। अगले मॉक या अगले सेक्शनल में वो गलतियां रिपीट नहीं होनी चाहिए। और पचास गलती हो जाए बट वो जो गलतियां हमने वहां पे नोट करके रखी है वो रिपीट नहीं होनी चाहिए। अब जब ये चीज आप करते रहोगे तो आपके मॉक में दस नंबर आए जून तक, कोई मैटर नहीं करता, कोई प्रॉब्लम नहीं है। But the thing is, जून तक आप गलती रिपीट नहीं कर रहे हो, हर मॉक में आपकी पांच छह और गलतियां हो रही है, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब गलती रिपीट भी नहीं हो रही है और गलती हो भी नहीं रही है। तब वो पॉइंट आता है जब आपकी सिली मिस्टेक और मिस्टेक वाली चीजें खत्म हो जाती है। अब आपको सिर्फ ध्यान देना है अपनी स्पीड में, अटेम्प्ट को बढ़ा दो, आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी एंड स्कोर आपके बढ़ जाएंगे। सिंपल सा फंडा है। तो गलती रिपीट नहीं करना है, ये आपको अपने माइंड में रखना है, फिर मॉक में जो स्कोर आए। और अगर ये चीज आप कर रहे हो तो आपको मॉक में स्कोर करने से कोई नहीं रोक सकता। सो आई होप सीआर का जो कैसे तैयारी करते हैं, कैसे समझते हैं, क्या क्या हमको करना है, वो आपके सामने क्लियर है। एंड बाकी स्ट्रेटे, बाकी सोर्सेज के लिए मेरा Telegram Channel है, वहां मैं आपको गाइड कर दूंगा। अगर कुछ पर्टिकुलर सोर्सेज चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। अगर आपको मुझसे इंडिविजुअल मेंटरशिप चाहिए कि, अ, थ्रू आउट द सेशन में आपके हर प्रॉब्लम के साथ वीडियो सेशन में मेरे साथ आप जुड़ो, मैं आपके कुछ कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करूं एंड जीके की टॉपिक लिस्ट आपको मैं प्रोवाइड कराऊंगा उसमें, तो उसके लिए आप मुझे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे, अ, टेक्स्ट कर सकते हो। उसका बेसिक सा एक मिनिमम कॉस्ट है, उसके थ्रू हम फिर, uh, you can have me as your mentor. But अगर आप उसको नहीं ले रहे हो तो through YouTube, through Instagram, through Telegram, आप सबके लिए एनी टाइम मैं अवेलेबल हूँ। कहीं पे भी आप मुझे मैसेज करो एंड ये प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली कि मुझसे रिप्लाई नहीं मिल रहा है। एक दिन बाद मिलेगा, एक घंटे बाद मिलेगा, दो घंटे बाद मिलेगा, बट हाँ रिप्लाई मैं हर किसी को देता हूँ। सो इस चीज का आप टेंशन मत लो कि आपके साथ कोई नहीं है, मैं आपके साथ हूँ जिसने ये जर्नी क्लियर की है एंड मुझे इसका पूरा गाइड है। तो आप टेंशन मत लो, बस आपको मेहनत में कमी नहीं करनी है। क्लियर? सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you, जय हिंद।